बच्चों, आज हम आपको ऐसी वीडियो देंगे जिसमें आप ये समझ सकेंगे कि जो बच्चे इंटरमीडिएट बायोलॉजी से पास हुए हैं, अगर वो बीएससी करना चाहते हैं और बीएससी कहाँ से करना चाहते हैं, डॉक्टर Ram manohar lohia Awadh विश्वविद्यालय अयोध्या से, तो उनके लिए जो अवध विश्वविद्यालय है, जो कि आप इंटरमीडिएट बोर्ड परीक्षा दे करके पास हुए हैं और अब आप आ गए हैं ग्रेजुएशन में, आप ग्रेजुएशन करेंगे जो कि तीन साल का होगा और तीन साल में आप यहाँ बोर्ड से हट करके आप सीधे आते हैं यूनिवर्सिटीज़ में, और वो यूनिवर्सिटी जिस यूनिवर्सिटी में आप पढ़ना चाहते हैं, हम स्पेशली ये बात कर रहे हैं डॉक्टर Ram manohar lohia Awadh विश्वविद्यालय अयोध्या की, जिसमें जो बच्चे बीएससी करेंगे जो कि बायो ग्रुप से होंगे, बायो ग्रुप में उनको जूलॉजी, botany और केमिस्ट्री का एक कॉम्बिनेशन बनता है। जो बच्चे जूलॉजी, botany और केमिस्ट्री लेके बीएससी करेंगे उसमें एक सब्जेक्ट होगा botany. तो botany के बारे में हम आपको बताएंगे कि botany में वो कौन-कौन से पेपर होंगे और उस पेपर में क्या-क्या चीज़ें आपको पढ़नी है। चूँकि यूनिफाइड सिलेबस है, यूनिफाइड सिलेबस होने के नाते सिलेबस सब जगह काम करेगा, लेकिन स्पेशली जो बच्चे यूनिवर्सिटीज़ तो कई हैं, लेकिन ये हमारी जो है अवध विश्वविद्यालय के लिए है। तो बेटा ये ध्यान देने की बात है कि जब ऐसे आप बीएससी में आएंगे तो आपको उस सिलेबस के बारे में जानकारी होना चाहिए, जो कि सिलेबस किससे रिलेटेड है, botany से है। तो botany में हम आपको ये बताएंगे कि कौन-कौन से पेपर होते हैं botany के, यदि आप botany पढ़ते हैं तो। तो botany में आप देखिए जो ये पेपर हमारे हैं जो कि केवल किसके लिए होगा, Bsc Part 1 के लिए है। Bsc Part 1 में जो पहला पेपर होगा आपका, उसका नाम होगा diversity of virus, bacteria and fungi. ये आपका हो जाता है फर्स्ट पेपर, इसको आप पढ़ेंगे फर्स्ट पेपर के नाम से, diversity of virus, bacteria and fungi. उसके बाद जो दूसरा पेपर होगा आपका, वो दूसरा पेपर होगा diversity of algae, lichen and bryophyta. इसके बाद तीसरा पेपर आपका होगा diversity of pteridophyta, gymnosperm and elementary palaeobotany. तो ये हमारे तीनों पेपर हैं। इन तीनों पेपर को आपको बीएससी में पढ़ना है। इस अभी बात आती है कि तीन पेपर हैं, क्योंकि तीन पेपर कितने कितने मार्क्स के होंगे, ये सारी बातें आपको हम अपने इस वीडियो में बताएंगे। जो हमारा पहला पेपर है, फर्स्ट पेपर, वो आपका होगा 50 नंबर का। कितने नंबर का होगा? 50 नंबर का।
दूसरा पेपर कितने नंबर मार्क का होगा, कितने नंबर का होगा, वो भी कितने का होगा, 50 नंबर का होगा। तीसरा कितने का होगा, ये भी जो होगा कितने नंबर का, 50 नंबर का होगा। तो इस प्रकार से इन तीनों पेपर का जो नंबर का डिस्ट्रीब्यूशन है वो कितने कितने नंबर का हो गया, 50 50 50। अगर इन तीनों 50 को आप जोड़ते हैं तो आकर के Botany कितने नंबर की बन जाती है, 150 की। ये तो हो गई आपके थ्योरी पेपर की बात। अब फिर दूसरी बात आती है कि चूंकि अभी इसमें 50 नंबर की कमी है, Botany का जो पेपर होगा वो एक सब्जेक्ट होता है बीएससी में कितने मार्क का, 200 मार्क्स के। तो पढ़ेंगे तीन पेपर आप, तो 200 600 मार्क का नंबर पूरा पेपर होगा, Bsc Part 1 आपका होगा। तो इसमें पचास, 50 के तीन पेपर होंगे और 50 जो मार्क होगा वो आपका प्रैक्टिकल का मार्क्स होगा 50 नंबर का। तो इस प्रकार से ये आपके टोटल Botany के 200 मार्क के पेपर बन जाते हैं। तो ये बेटा आपने देखा होगा कि ये Botany के पेपर्स हैं, कितने मार्क्स का कौन सा पेपर है, कितने मार्क्स का प्रैक्टिकल है, ये सारी चीज़ें आपको हमने इसमें बताई कि Bsc Part 1 Botany में है। अगर हम एक एक पेपर की बात करें तो बारह सारी चीज़ें इसमें आ जाएंगी। वायरस क्या है, बैक्टीरिया क्या है, फंजाई क्या है, एल्गी क्या है, लाइकेंस क्या है और आपका ब्रायोफाइटा क्या है। डाइवर्स इसमें थर्ड पेपर में टेरिडोफाइटा क्या है, जिम्नोस्पर्म क्या है, पेलियोबॉटनी क्या है। तो इसमें आपने अभी देखा होगा या आप इंटरमीडिएट में जब बायोलॉजी से पढ़े होंगे तो आपको आइडिया होगा कि आपने कौन-कौन सी चीज़ें पढ़ी हैं, कौन-कौन से टॉपिक इसमें से टच किए हैं जो आकर के बीएससी में आपको दोबारा रिपीट हो रहे हैं, मिल रहे हैं। जिन इसका एक्सप्लेन ये होगा तो पहले आपने पढ़ा होगा वायरस को भी पढ़ा होगा, आपने बैक्टीरिया को भी पढ़ा होगा और आपने फंजाई को भी पढ़ा होगा इंटरमीडिएट में। और क्या पढ़ा होगा, एल्गी भी पढ़ा होगा, लाइकेंस भी देखा होगा, ब्रायोफाइट भी देखा होगा। और क्या देखा होगा, टेरिडोफाइटा भी देखा है, जिम्नोस्पर्म भी पढ़ा है और पेलियो बॉटनी पढ़ा है। कहने का मतलब है ये हमारा सीधा सा आपको बताने का है कि ये सारी चीज़ें आपने इंट्रोडक्शन लेवल पर या एक दो जनरा आपने पढ़ा होगा इंटरमीडिएट में, लेकिन जब बीएससी की बात करते हैं तो बीएससी में वो सारी चीज़ें कैसी होती हैं, पूरी एक्सप्लेन हो जाती हैं, बड़ी हो जाती हैं, उसमें जीनस बढ़ जाते हैं, जनरा बढ़ जाता है। तो हम अगर हम बात करें, ये तो हमारे हो गए पेपर डिस्ट्रीब्यूशन के।